क्या Priyanka Gandhi के अपने ही उनको धोखा देंगे? क्या राहुल और प्रियंका के रिश्ते में है दरार? क्या आने वाले वक्त में प्रियंका बन सकती है पीएम? देखिए Priyanka Gandhi पर सटीक भविष्यवाणी। नमस्कार, आप देख रहे हैं News Express, मैं हूं आपके साथ SHRISHTI श्रीवास्तव और हमारे साथ है आचार्य राकेश चतुर्वेदी जी। चतुर्वेदी जी, लड़की हूं लड़ सकती हूं, ये बात कहकर Priyanka Gandhi जो Congress की इतनी बड़ी नेता है, उन्होंने जहां एक तरफ bjp को खदेड़ा तो वही अपनी एक नई पहचान बनाई।
जी।
हाँ, भले ही bjp हमेशा से आरोप लगाती आई है परिवारवाद को लेकर या फिर परिवार से है, चांदी के चम्मच से, ये तमाम तरीके की चीजें हमेशा Congress और प्रियंका राहुल के लिए कहा जाता है। लेकिन आज अगर Priyanka Gandhi को देखेंगे तो उन्हें किसी पहचान की जरूरत नहीं है, Congress पार्टी की जरूरत नहीं है, ना किसी परिवार की जरूरत है। अकेले लड़की हूं लड़ सकती हूं का ये नारा देकर Priyanka Gandhi ने खुद को साबित किया है। और सच में चुनावी माहौल में आज Priyanka Gandhi भले ही चुनाव नहीं लड़ रही है, लेकिन इसके बावजूद उनकी खूब चर्चा है, उनकी रैली में इतने सारे लोग जुड़ते हैं। तो क्या लगता है आगे bjp को, मोदी को टक्कर दे पाएंगे? फिलहाल अभी तो टक्कर दे ही रही है।
देखिए, प्रियंका की कुंडली के बारे में अगर चर्चा किया जाए, मिथुन लग्न की कुंडली है, अगर चंद्र राशि से ये देखा जाए और चंद्र कुंडली के अनुसार मुझे लगता है कि चंद्रमा जो स्थिति है वह मंगल की राशि वृश्चिक राशि में बैठे हुए हैं, सूर्य गुरु बुध एक साथ हैं और राहु जो है शनि के घर में है। देखिए, आपने कहा कि प्रियंका को किसी परिवार या किसी पार्टी की जरूरत, देखिए प्रियंका की पहचान ही एक परिवार के वजह से है। गांधी शब्द जो है इसी वजह से उन्होंने वाड्रा परिवार में विवाह के बाद भी गांधी शब्द को नहीं हटाया, क्योंकि उन्हें भी लगता है कि उनकी जो सबसे बड़ी पहचान है वह गांधी शब्द से है, नाम के आगे गांधी लगने से है। क्योंकि सूर्य गुरु एक साथ है तो पैतृक चीजों से, पिता के पक्ष से, पिता की चीजों से प्रभाव लेकर के प्रसिद्धि पाने का योग कुंडली में बनाता है। यह कोई मैं उनके लिए ही नहीं बोल रहा हूँ, किसी की भी कुंडली में अगर सूर्य गुरु एक साथ बुध रहेगा तो आप सोचिए कि उसको पैतृक रूप से सुख मिलेगा। दूसरा देखिए, लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, यह नारा नहीं दिया उन्होंने। उसके पहले भी महिलाओं के बीच खास करके जो है उत्तर प्रदेश में उनकी एक अपनी पहचान रही है, अपना एक पकड़ रहा है। प्रियंका की जो कुंडली है, प्रियंका की जो चेहरे की भाव भंगिमा है, उससे जो लोग कहते भी हैं और कुंडली के अनुसार भी जितना मैं देख रहा हूं, क्योंकि राहु शनि के घर में बैठा है, तो अब वही जो लोग कहते हैं कि उनके चेहरे से इंदिरा गांधी की झलक दिखती है, वह उनके स्वभाव में भी कुछ हद तक है। लेकिन क्योंकि सूर्य गुरु और बुध एक साथ बैठे हुए हैं और साथ ही साथ जो मंगल और शनि की स्थिति है वह दर्शाती है, और राहु का शनि के घर में बैठना कि उन, वो डरती हैं अपने ही लोगों से, अपने ही लोगों के द्वारा उनके प्रभाव में कमी की जाती है। तो इसलिए आप देखेंगे कि प्रियंका कई जगहों पर आक्रामक होते हुए भी बीच में गायब हो जाती हैं, बीच में एकदम से अदृश्य हो जाती हैं। खूब अच्छी रैलियां कर रही होंगी, खूब जमावड़ा हो रहा होगा, लेकिन पता चलेगा कि जब जैसे नज़दीक आएगा और रैली बढ़ाने का समय आएगा तो देखेंगे उनकी पार्टी की तरफ से ही उनको गायब कर दिया जाता है, हटा दिया जाता है।
इस बार भी वो चुनाव नहीं लड़ रही है, लोकसभा का चुनाव इस बार नहीं लड़ रहे, उनके भाई राहुल गांधी लड़ रहे हैं, रायबरेली से ही लड़ रहे हैं।
जी।
चर्चा थी कि प्रियंका रायबरेली से लड़ सकती है, लेकिन इस बार वो चुनाव ही नहीं लड़ रही है। तो आपने जैसे कहा कि अपने ही लोग उनको रोक देते हैं, तो क्या अपने ही लोगों की वजह से वो चुनाव नहीं लड़ रही है या फिर उनका फैसला हो सकता है?
जी। देखिए, सूर्य की महादशा शुरू हो गई है उनकी कुंडली की, अगर जिस हिसाब से देखा जाए, क्योंकि समय कंफर्म है नहीं, तो चंद्र कुंडली के यानी चंद्र के हिसाब से यह लग्न लिया गया है। तो ऐसे में देखा जाए मध्यरात्रि का लग्न है ये, तो इस हिसाब से देखा जाए तो सूर्य की महादशा शुरू हो चुकी है। सूर्य की महादशा में सूर्य गुरु एक साथ बैठे हुए हैं, तो प्रियंका की कुंडली कुछ विषयों में बहुत मजबूत है। और जैसे कि अगर आपने चर्चा किया कि चुनाव ना लड़ना या ना लड़ने का फैसला किसका है, देखिए इस बार चुनाव ना लड़ना, इसके पीछे प्रियंका स्वयं भी सबसे ज़्यादा मुझे जो कुंडली के अनुसार लगता है, प्रियंका ने स्वयं ही अपना नाम वापस लिया होगा, क्योंकि अभी जो स्थिति है, क्योंकि जितना मैं कुंडली से जान रहा हूँ सूर्य गुरु की युति है, तो खूब अच्छा ज्योतिषीय सलाह भी वो लेती हैं, खूब अच्छा अध्यात्म को भी मानती हैं। तो अभी समय की चाल को देखते हुए उन्होंने स्वयं ही शायद यह फैसला लिया है। इस बार के फैसले में मुझे लगता है कि बाहरी या अन्य लोगों का प्रभाव कम, उनका स्वयं का निर्णय यह ज़्यादा है। और हाँ, आने वाले समय में सूर्य की महादशा में सूर्य की ही अंतर्दशा बीतने के बाद लगभग एक वर्ष बाद आप देखेंगे कि वह अब राजनीति में तब की अपेक्षा, अब तक की अपेक्षा ज़्यादा सक्रिय भूमिका में नजर आएंगे।
बिल्कुल। एक और सवाल रहेगा आचार्य जी, जैसे आपने इसके पहले हम लोगों ने जो बात की थी राहुल गांधी को लेकर कि वो प्रधानमंत्री बनेंगे या नहीं, आपने कहा था कि वो नहीं बन सकते, वो खुद ही नहीं चाहेंगे कि वो प्रधानमंत्री बने क्योंकि उनके राष्ट्र, उनकी कुंडली के हिसाब से ये चीजें हैं।
जी। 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 बिल्कुल।
क्या Priyanka Gandhi बन सकती है आगे जाकर? हमेशा से राहुल गांधी को लेकर चर्चा रही है, चाहे वो बीजेपी वाले रहे या आम लोग ही रहे, हमेशा से नजर पहले राहुल गांधी पर जाती है प्रधानमंत्री के तौर पे। लेकिन क्या कभी Priyanka Gandhi आ सकती है प्रधानमंत्री के एक चेहरे को लेकर, वो आगे बढ़ सकती है? क्या कांग्रेस या इंडिया गठबंधन कभी चुनता है तो क्या Priyanka Gandhi एक पीएम फेस बन सकती है?
देखिए, आने वाले समय में लगभग ज़्यादा समय अब नहीं है, सूर्य की महादशा एक वर्ष और बीतेगी, जब अंतर्दशा बीतेगी, मार्च से ही शुरू हो चुकी है, और जब एक वर्ष बाद जो, जो ग्रहीय स्थितियां बन रही हैं और सूर्य गुरु की जो स्थिति है वह राज्यसभा इत्यादि जाकर के, और अगर कांग्रेस सत्ता में आती है तो वहाँ पर मंत्री पद तक जाने की पूर्ण संभावनाएं उनकी बन रही हैं। इस तरह की कुंडली उसकी मजबूत है प्रियंका की। और जहां तक पीएम का सवाल है, सर्वोच्च पद का सवाल है, उसमें प्रियंका की भी कुंडली कुछ हद तक कमजोर है। वह भी इस कारण कि राहु की जो स्थिति है और शनि की जो स्थिति है वह उनको अवरोध देगी अपनों के द्वारा। और अपनों का मतलब यहाँ सिर्फ पार्टी ही नहीं, यहाँ उनका परिवार और परिवार के लोगों का भी हस्तक्षेप रहेगा, चाहे वाड्रा जी का हो, चाहे उनके भाई और माता का हो, या जिस भी प्रकार से हो, परिवार का भी हस्तक्षेप उनको सर्वोच्च पद पर बैठने से रोकेगा।
इससे पहले कई बार ऐसी खबरें आई थी लोकसभा चुनाव के पहले ही कि राहुल गांधी और Priyanka Gandhi दोनों भाई बहनों के बीच बहुत नोक-झोंक हो रही है, अंदर खाने सब कुछ सही नहीं चल रहा है, तो क्या राहुल कभी वजह बन सकते हैं Priyanka Gandhi के राजनीतिक करियर के बीच में आने?
देखिए, जो कुंडली है, जो प्रियंका की कुंडली है, उससे अगर भाई बहनों का भाव देखा जाए, केतु की स्थिति चंद्रमा के घर में है, ऐसी स्थिति में कभी भी ऐसे भाई बहनों का वैचारिक मेल हो ही नहीं सकता SHRISHTI। पहली चीज तो ये प्रमाणिक है कुंडली से, और जितना मैंने उनके चेहरे का भी, कुंडली में कहता हूँ एक बार गलत हो सकती है या हमारे पास डाटा प्रमाणित नहीं है तो हम उसको 100% में प्रमाणित नहीं करता हूँ, लेकिन जो उनके चेहरे से, उनकी भावभंगिमा से, राहुल गांधी के चेहरे से, मस्तक से, ललाट से जो चीज़ झलकती है वह दर्शाता है कि दोनों में बहुत बड़ा मत विरोध है। बस बहुत कुछ वह पारिवारिक एकता को दिखाने के लिए और प्रतिद्वंदी और हावी ना हो जाएं, उस दिखावे के लिए एक आवरण बना के रिश्ते का उन्होंने रखा हुआ है। और मुझे लगता है कि वह आवरण जल्द ही टूटेगा और जल्द ही दोनों के जो रिश्ते की सच्चाई है वह लोगों के सामने आएगी कि वाकई जो वो हंसते हैं, हाथ में हाथ डाल के चलते हैं, सिर्फ उस मंच तक ही सीमित है या वह भाई बहन का प्यार और सहयोग उसके बाद भी रहता है।
बिल्कुल।
यह जल्द ही सबके सामने आएगा।
अब जैसे आपने कहा कि Priyanka Gandhi के राजनीतिक करियर के बीच उनके अपने ही आएंगे, तो क्या आचार्य जी एक नॉर्मल सा सवाल रहेगा कि क्या प्रियंका आगे जाकर कुछ अपना भी कर सकती है? अगर कांग्रेस में उनको वो जगह नहीं मिल रही है तो क्या उनके लिए बेहतर होगा कि वो कुछ अपना शुरू करें?
क्योंकि आपने जैसा कहा कि गांधी नाम उनके साथ साथ है ही और वो उनकी मदद भी करेगा, तो अगर वो अपने भी कुछ बनाती है तो गांधी नाम तो रहेगा ही साथ, तो क्या उस हिसाब से उनके लिए वो अच्छा होगा कि वो अपना कुछ शुरू करे, अपनी पार्टी बनाए, लोगों का समर्थन भी मिलेगा?
जी। देखिए SHRISHTI, बहुत पहले हमने आप ही के संस्थान के एक अन्य मंच पर कहा था और मैं आज भी प्रमाणित करता हूं इस चीज़ को, जितना मैं Priyanka Gandhi के चेहरे को और चंद्र कुंडली के अनुसार मैं देख रहा हूं, Priyanka Gandhi सदैव एक प्योर कमर्शियल रही हैं, एक व्यापारिक स्त्री रही हैं और हर चीज़ में वह हानि लाभ की गणना करके, संतुलित गणना करने के बाद ही आगे बढ़ती हैं। और दूसरी बात कि वह अन्यत्र किसी पार्टी, अन्यत्र किसी स्वतंत्र रूप से कोई पार्टी बनाने का या किसी तरीके से राजनीति में आने का वह निर्णय इसलिए नहीं लेंगी क्योंकि वह एक विशेष रूप से कहा जाए हमारे सामान्य समाज में ऐसी कुंडली, ऐसे चेहरे को, ऐसी भावभंगिमा को देखकर स्वार्थी स्वभाव कहा जाता है, यानी कि स्वार्थ सिद्ध जहां ना हो वहां पर वह आगे कदम नहीं बढ़ाती हैं। यही बात है कि अभी जो लोग विरोध करके, जो स्त्रियां पार्टी से निकल रही, फीमेल चेहरे जो Congress से निकल रहे हैं, वह Priyanka Gandhi के बारे में भी बहुत नेगेटिव रिस्पांस दे रहे हैं। तो मैं पहले भी इस चीज़ को बोल चुका हूं कि वह एक स्वार्थी स्वभाव की स्त्री हैं। जब भी वहाँ, जहाँ भी उनका स्वार्थ निहित होता है वहाँ वह आक्रामक रूप से खड़ी रहती हैं, लेकिन जब उनका स्वार्थ जहाँ नहीं होगा या जहाँ उनके लाभ की चीज़ें नहीं होंगी वहाँ वो हट जाती हैं और न्यूट्रल हो जाती हैं।
वो फिलहाल आपने जिस तरह से कहा कि Priyanka Gandhi का भी पीएम बनने का कोई ऐसा है नहीं और उनके अपने ही उनके राजनीतिक करियर के बीच में आएंगे, और आपने कहा कि राहुल गांधी के साथ उनका जो रिश्ता है वो एक बार खुलकर जरूर सामने आएगा कि क्या कुछ है। फिलहाल देखना होगा, वो तो आने वाला वक्त बताएगा कि क्या कुछ होता है। फिलहाल इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। नमस्कार।